उदेपूर में बार एशुशन की ओर से हाई कोट बेच की मांग को लेकर आक्रोष एक बार फिर तेज होता नजर आ रहा है पिछले 45 सालों से चल रहा है उगर अंदुरन पिछले 3-4 दिन से तेज हो गया है गुरुवार कोट में वकीलों ने कार्य बैश करकर नीम चोक पर चमकर आक्रोष व्यक्त करते हैं नारेबाजी कर बार एशुशन के प्रतिनीती मंडल ने कलेक्टर को ग्यापान सो हाई कोट बेंच में जल्द से जल्द सुरू होने की मांगी साथी चेतावनी दीख कि अगर मांग पुरी नहीं हुई तो उग्र अंदुलन किया जाएगा प्रति आप उसका प्रति नहीं करेंगे यह उसका भी अगर हमको आप नहीं दे रहे हो तो यह अंगोलन हमको इतनी करना पड़ और यह शरकार के लिए जब आप करने ही वाले हो जब आपने सेजांती रूप में यह कर लिया है आप ने उडिसां में दस दिलों के अदर वर् हैं अबुर्णफना क्यों ब्यूस कर देंगा है नाराज रोगा कर लंग और रोज के जितने लोब यह दौने वकी वकील है उन्होंने के उन्होंने च्राइब को हमेजन देश होनुद निया है पर यह जो बात है हमारी सांतियों अमारी आदिवासी डिक्ताकी की जो सदियों से लियाए के लिये स्रफ दृव दिए हम यहां पर हुजार रुपर में मैं बांसों रूप औरह अब वह हिंक घर बृत कर दोनत ही विसली पैसे पूर कर देंगे 態मिकिո है तो जिनकी हाँ से जमानते खाम जो मैं वह जमान के हाई kurz ने पोस्टी नहीं है। मेह नो कि इंजार कर रहे होते हुथे तो उन लोगों की पहले ही करें साथ ही हुआ को जो जेलों मे पड़े हैं हम अपना फूट पसीना अबहा करके अपना टाइम खराब करके अपना पैसा फराब करके यहां कोट पोट के चोड़ाय पर खटड़ें मानों सब्रा बनाईंगे यह हमारा बडिदान है विल्खा बढ़ाने के लिया अंदॉलन महीं है विल्खां बढ़ाने के लिए आंदौर नहीं करें कि हमारी पीश बढ़ा दो लड़ाई लड़ाई में अमने 42 साल लड़ी है और अब समय आ गया कि हमें इस लड़ाई को आखरी अतोड़ा मारने के लिए आखरी जीत की तरब आगे बढ़ने के लिए बर्जोर तरीके से प्रयास करना है जो भी कारकार बने उसमें हम सब को तहे तीट सावी लोग करके इस लड़ाई को आगे बनाना है बहुत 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 द्रीके लिए जिल्ला में से अप्यों ग्यापन दिया था और उस ग्यापन के हंदा हमने हमने हमारी पूरी की पूरी जानकारी बता दी गई थी और जापन के अंदर जो भी विस्कृत जानकारी थी उसके बारे में हमारे मेवार वागाट हाइकोटेंस अंकस्तमीति के परमादेनी सयोग हमेजी नन्वना ने बहुत दी विस्कृत वार्ता की जिसके अंदर